हेलो फ्रेंड्स स्वागए था एक बार फिर से आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं different parts of CRT CRT जो होता है इसकी कौन-कौन से part होते हैं इन सारे part को हम लोग deeply ही समझेंगे CRT क्या होता है Cathode Rate U जो CR-O का हिर्दय का जाता है हड का जाता है वो होता है CRT CRT के different parts को हम लोग समझेंगे बारी बारे से तो वीडियो को last तक देखिएगा आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आएगा कि CRT की कौन-कौन से part होते हैं और इनका काम क्या होता है ठीक है वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को like कीजेगा और हमारी चैनल पर नहीं होगे तो अच्छे चैनल को subscribe कर लिजेगा तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं diagram का यहां पर देख सकते हैं सबसे पहला होता है आपका base ठीक है जहां से हम लोग connection देते हैं उसको बोलते हैं base तो CRT का जो diagram कुछ इस तरह से होता है आप इसका screenshot भी ले सकते हैं और आप अपने से बना भी सकते हैं इसको तो पहला इसका जो part होता है यहां पर देख सकते हैं heater ठीक है यहां पर होता है heater यह वाला जो part है heater होता है उसके बाद जो दूसरा part होता है यहां पर cathode होता है यह वाला जो part दिखाए दे रहा है यह आपका cathode है और यहां से जो अगला part है यह वाला इसको क्या बोलता है control grid ठीक है अब अगला पार्ट जो आता है वाला पार्ट इसको क्या बोलते है प्री एक्सिलरेटिंग एनोड ठीक है इसको साट में बोलते है पी ए ए ठीक है अगला जो पार्ट आता है इसका ए वाला पार्ट इसको क्या बोलते है फोक्सिंग एनोड इसको साट में बोलते है X-Rating Anode AA इसको बोलते है ठीक है यहाँ पर देख सकते हैं दो प्लेट से यहाँ पर एक वर्टिकल एक होर्जंटल है तो यहाँ पर यह वाला जो दुनों प्लेट है इसको बोलते हैं वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट और यहाँ पर जो यह वाला दिखाए दे रहा है इसको बोलते हैं होर्जंटल डिफ्लेक्शन प्लेट फिर आता है यहाँ पर CRO का जो स्क्रीन होता है वो आता है यहाँ पर ठीक है तो यह होता है इसका बेसिक सरक्रीड डाइग्राम CIT का ठीक है इन सब के बारे में एक एक पार्ट को उम लोग बहुत डीपली से समझेंगे कि एक एक पार्ट कैसे वर करता है काम क्या होता एक एक पार्ट का तो यहाँ से देख सकते हैं यह वाला जो पार्ट है यहाँ से यहाँ तक ठीक है इसको बोलते हैं electron gun assembly ठीक है यहां से और यहां तक इसको पूरा बोलते है electron gun assembly तो एक-एक topic को हम लोग बारी-बारी से समझते हैं चलिए तो सबसे पहले आता है आपका electron gun assembly electron gun assembly में क्या होता है key the source of focused and accelerated electron beam is the electron gun तो जो electron gun होता है उसका काम क्या होता है focus करने का काम होता है electron को generate करता है फिर वहां से focus भी करता है accelerate भी करता है ठीक है और अगला point the electron gun consists of electron जो gun assembly है उसमें कौन-कौन से होते हैं part तो उसमें पहला होता है आपका heater cathode, control grid और three anodes होते हैं PAA जिसको बोलते है pre accelerating anode FA foxing anode, AA इसको बोलते है accelerating anode ठीक है तो इतने सारे part होते हैं किसमें electron gun assembly में तो एक-एक part को हम लोग बारी-बारी से समझते हैं heater और cathode को सबसे पहले हम लोग समझते हैं तो heater और cathode क्या होता है heater आप लोग समझते होंगे नाम से ही पता चला है कि इसको heat देगा ठीक है अगला point यह layer of varium and strontium oxide तो जो layer होता है जो cathode का layer होता हो varium का होता है या फिर strontium oxide का होता है ठीक है is deposited on the end of cathode cathode के end पर इसको deposit किया जाता है इसको एक layer बना दिया जाता है varium और strontium oxide का इससे क्या होता है which is cylindrical which is cylinder to obtain a high emission of electron at modulate temperature तो यह एक निश्चिक temperature पर एक modulate temperature पर अधिक से अधिक electron को हम लोग यहां से उसरजित करा सकते हैं इसलिए वहाँ पर क्या होता है deposit किया जाता है layer बना जाता है varium और strontium oxide का ठीक है अब अगला point आता है आपका control grid control grid का क्याम क्या होता है ठीक है इसको हम लोग समझते है तो control grid the electron are passing through a small hole in control grid तो control grid जो होता है उसमें एक small hole होता है जहां से electron pass करता है ठीक है अगला point that control grid is usually a nickel cylinder with a controlling located holes coxial with CRT axis तो जो control grid होता है वो निकेल का बना होता है ठीक है cylinder निमा होता है निकेल का बना होता है और इसका काम क्या होता है कि जो CRT का axis होता है उस पर focus करने का काम करता है ठीक है control करने का काम करता है control grid का उसको एक जगह पर स्थित करने का काम करता है control grid का ठीक है अगला point this is usually a metal cap of low permeability steel about तो एक metal cap का यूज करते है जिसका low permeability steel होता है steel का हम लोग यूज करते है जो की low permeability होता है ठीक है metal cap के रूप में about 15 mm in diameter जो जिसका ब्यास होता है जो diameter होता है 15 mm होता है and 15 mm long और 15 mm long लंबा भी होता है long भी होता है and hole of about 0.25 mm is drilled in the cap of grid for electron to flow through it और यहां से electron को जाने के लिए जो hole होता है उसका size कितना होता है 0.25 के लगवग होता है ठीक है वहां पर इसका छिद्र किया जाता है 0.25 का एक hole किया जाता है वहां से electron pass करने के लिए अगला point the intensity of electron is controlled by control grid सबसे important यह है most important कि control grid का काम क्या होता है कि जो electron है जो electron beam है उसको control करने का काम करता है उसके intensity को control करने का काम होता है control grid का ठीक है अब हम लोग समझते है इसका अगला part anode anode वह हमने देखा है कि तीन प्रकार की anode थे एक था pre accelerating anode एक था focusing anode एक था accelerating anode ठीक है तो anode की बारे में हम लोग सबसे पहले समझते है the electron are emitted from the cathode electron है वह emit हो गया cathode से ठीक है and passing through the whole of control grid और control grid का जो whole है उससे pass कर गया और accelerated by the high positive potential which is applied to the pre accelerating anode and accelerating anode तो यहाँ पे जो pre accelerating anode है और जो accelerating anode है इन दोनों पर हम लोग क्या देते है positive potential देते है जो कि high potential होता है high voltage होता है ठीक है high voltage हम लोग provide करते है कि इस पर pre accelerating anode पर और accelerating anode पर इन दोनों पर हम लोग high positive potential यहाँ पर provide करते हैं तो इसके बात क्या होता है हम लोग समझते है अगला point the electron beam is focused by foxing anode तो foxing anode जो है fa है उसका काम क्या होता है सिलेंडर नुमा होता है with small opening location in the center और इनके center पर एक small hole होता है hole होता है opening होता है मतलब खुला होता है थोड़ा सा वहां से electron pass करने के लिए coxial with tube axis जो CRT का screen है या CR-O का screen है वहां पर एक जगह पर इस्थित करने के लिए यहां पर छीद्र किया जाता है इसमें hole किया जाता है ठीक है अब हम लोग समझने आले इसका अगला part deflection plates तो हमने देखा अभी diagram में कि दो प्रकार के deflection plates होता है एक horizontal deflection plate होता है तो जो horizontal deflection plate होता है x plate ठीक है और जो vertical deflection plate होता है इसको बोलता है y plate अगला point the plates are filtered so as to allow the beam to pass through them without striking the plates तो बिना strike किये होए जो plates है horizontal deflection इनको बिना strike किये होए सीधे pass करने का काम होता है इन दोनों का ठीक है इन दोनों को किस काम में आते है इन दोनों को foxing करने के लिए काम आते है जो electron gun है जो electron beam है electron जो beam है उसको focus करने का काम होता है क्योंकि जो deflection plate है वो दो पर दो है एक vertical है horizontal है तो यहां से इसका काम क्या होता है एक तो यहां पर रहेगा vertical यहां पर रहेगा horizontal यहां पर रहेगा तो यहां से सीधे सीधे जाएगा आपका क्या electron और सीधे strike करेगा किस पर CRR के screen पर last में क्या आता है screen of CRT CRT का screen आता है the screen materials on inner surface of CRT is called phosphorus तो जो inner material जो surface है CRT का जो screen है उसका जो surface है अंदर का जो surface है उसका जो material है ठीक है उसको बोलते है फासफर तो यहां पे जो हम लोग मैटेरियल का यूज कर देंगे उसका काम क्या होगा इलक्ट्रों जो यहां पे स्टाइक कर रहा है उसमें कानेटीक एनरजी होता है उसको ऑउक्जर्ब करेगा देन क्या करेगा उसका काम क्या होगा रीमिट करेगा फिर उसका रीमिट करेगा उसके बाद लिम्नियस स्पॉट वहां से बन जाएगा जो स्क्रीन है जो स्यारो या स्यार्टी का जो स्क्रीन है वहां पर लिम्नियस स्पॉट बन जाएगा ठीक है अब हम लोग देखने वाले इसको बोलते है face plate the face plate is formed by placing molten molten gloss in a mound some CRT have face plate made from the fiber optics तो कुछ ऐसे भी CRT के face plate होते हैं जो fiber optics के बने होते हैं ठीक है और कुछ ऐसे भी होते हैं CRT का front जिसको बोलते है face plate वो क्या होता है कुछ molten glass का भी बना होता है ठीक है तो आई होप यह वीडियो लेक्चर आपको चैसे समझ में आया होगा कि CRT क्या होता है और CRT के बिभी जो different parts होते हैं वो कौन से होते हैं ठीक है तो thanks for watching this video Thank you so much मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक जाएं क्या है